कई लोग पूछते हैं कि भागवत गीता पढ़ने के फायदे क्या है। चलिए जानते हैं। भागवत गीता पढ़ने के कई फायदे हो सकते हैं। यह आपको जीवन के विभिन्न पहलुओं पर विचार करने के लिए प्रेरित कर सकती है, आपको धार्मिक और आध्यात्मिक ज्ञान में वृद्धि कर सकती है और आपको जीवन के मार्गदर्शन के लिए उपयोगी उपदेश प्रदान कर सकती है। इसके अलावा भागवत गीता के अध्ययन से आत्मविश्वास, शांति और सामर्थ्य की भावना भी बढ़ सकती है। श्रीमद् भागवत गीता पढ़ने के कुछ नियम। भागवत गीता पढ़ने के कुछ महत्वपूर्ण नियम शामिल हैं। पहला नियम, शुद्धता और श्रद्धा। गीता को पढ़ते समय शुद्धता और श्रद्धा के साथ पढ़ना अत्यंत महत्वपूर्ण है। दूसरा नियम, प्रतिदिन नियमित अध्ययन। गीता को प्रतिदिन नियमित अध्ययन करना उपयुक्त होता है। तीसरा नियम, विचारशीलता। गीता के विचारों को समझने और उन पर विचार करने का समय निकालें। चौथा नियम, आचार्य के मार्गदर्शन। जरूरत पड़ने पर गीता के अध्ययन में किसी आचार्य या धार्मिक गुरु की मार्गदर्शन लें। पांचवा नियम, अंधकार के समय पढ़ना न चाहिए। गीता को पढ़ते समय ध्यान लगाना चाहिए और अंधकार के समय नहीं। छठा नियम, समय का महत्व। गीता को पढ़ते समय स्थिर और ध्यानित रहना चाहिए। समय का ध्यान रखना बेहद महत्वपूर्ण है।